हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA। तो आज हम पढ़ेंगे कक्षा सात का महान व्यक्तित्व, पाठ सत्ताईस। पाठ का नाम है गुरुदेव रवींद्रनाथ टैगोर। तो हम इस पाठ को पढ़ेंगे और इसका प्रश्न उत्तर भी देखेंगे। चलिए पढ़ते हैं। मेरा घर सब जगह है, मैं इसे उत्सुकता से खोज रहा हूँ। मेरा देश भी सब जगह है, मैं इसे जीतने के लिए लड़ूंगा। प्रत्येक घर मेरा निकटतम संबंधी रहता है, मैं उसे हर स्थान पर तलाश करता हूँ। ये किसने लिखा था? ये गुरुदेव रवींद्रनाथ टैगोर ने लिखा था। तो चलिए पढ़ते हैं। शायद यह कोई तलाशी थी कि वह अक्सर अपनी खिड़की से प्रकृति को घंटे एकटक निहारता रहता। उसे प्रकृति स्वयं से बात करती हुई प्रतीत होती। लगता जैसे खुला नीला आकाश, चहचहाते पंछी, हरियाली, शीतल पवन और प्रकृति की हर वस्तु उसे अपने पास बुला रही है। वह कल्पना की मोहक दुनिया में खो जाता। यह दुनिया उसे बहुत ही सुंदर और मनोहारी लगती। यह उसकी प्रकृति के प्रति आकर्षण और कल्पनाशीलता ही थी कि मात्र आठ वर्ष की आयु में ही वह कविता रचने लगा। उस समय किसी ने सोचा भी न था कि बड़ा होकर यह बालक महान साहित्यकार, चित्रकार और विचारक रवींद्रनाथ टैगोर के नाम से विश्वविख्यात होगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है ये रवींद्रनाथ टैगोर जी हैं। चलिए पढ़ते हैं। रवींद्रनाथ टैगोर का जन्म सात मई सन अठारह सौ इकसठ ईस्वी को कोलकाता में हुआ था। इनका जन्म कब हुआ था? तो सात मई सन अठारह सौ इकसठ को हुआ था। कहाँ हुआ था? तो कोलकाता में हुआ था। इनके पिता श्री देवेंद्रनाथ टैगोर एवं माता शारदा देवी थी। इनके पिता का नाम देवेंद्रनाथ था और इनकी माता का नाम था शारदा देवी। रवींद्रनाथ टैगोर को घर के लोग प्यार से रवि कहकर पुकारते थे। तो ऐसा प्रश्न पूछ सकता है कि घर के लोग प्यार से रवींद्रनाथ टैगोर को क्या कहकर पुकारते थे? तो रवि पुकारते थे। चलिए आगे पढ़ते हैं। उन दिनों बच्चों के लिए मनोरंजन के कोई विशेष साधन जैसे फिल्में, टेलीविज़न, वीडियो गेम आदि न थे, इसलिए नन्हा रवि अपनी कल्पना की दुनिया में मस्त रहता, जिसमें उसके मित्र राजकुमार, जादूगरनियाँ, परियाँ व राक्षस होते थे। प्रकृति से रवि को इतना प्रेम था कि सुबह उठते ही वह बगीचे की ओर भागता और ओस के कणों से गीली हरी घास का स्पर्श करता। बगीचे में पत्तों पर पड़ती सूर्य की पहली किरण और ताज़ा खिले फूलों की महक उसका मन मोह लेती। सन अठारह अड़सठ में रवि को विद्यालय में प्रवेश दिलाया गया। उन्हें वहाँ का परिवेश अच्छा नहीं लगा। विद्यालय उन्हें कारागार जैसा लगता, क्योंकि वहाँ घर की तरह खिड़कियों से बाहर भी नहीं देख सकते थे। पाठ उबाऊ होते, पाठ तैयार न करके आने की सजा थी। सिर पर ढेर सारी स्लेटें रखकर बेंच पर खड़ा होना या बेंत की मार सहना। नतीजा, बालक रवि उस विद्यालय में नहीं टिक पाया। इन्हें दूसरे विद्यालय में प्रवेश दिलाया गया। रवि के बड़े भाई हेमेंद्र ने उन्हें पढ़ने का सॉरी पढ़ाने का दायित्व स्वयं ले लिया। उन्होंने कुश्ती, चित्रकारी, व्यायाम, संगीत और विज्ञान में विशेष रुचि लेना प्रारंभ कर दिया। कविता और संगीत ये दोनों ही गुण रवि में स्वाभाविक रूप से विद्यमान थे। रवि ने बड़े होकर लिखा, मुझे ऐसा कोई समय याद नहीं जब मैं गा नहीं सका। रविंद्रनाथ ने माता पिता ने जब देखा कि रविंद्र छोटी उम्र में ही कविता रचने लगा है तो वे बहुत प्रसन्न हुए। सत्रह वर्ष की उम्र में रविंद्र को उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड भेज दिया गया। वे वहाँ से लेखन, चित्रकारिता आदि में और अधिक निपुण होकर भारत लौटे। सन अठारह सौ तिरासी में रविंद्रनाथ का विवाह मृणालिनी देवी से हुआ। रविंद्रनाथ के पिताजी ने उनसे कहा, रवि, मैं सोचता हूँ अब तुम अपनी ज़िम्मेदारी संभालने योग्य हो गए हो। इस विषय में तुम्हारे क्या विचार हैं? रविंद्रनाथ इस आमंत्रण से अत्यंत प्रसन्न हुए, क्योंकि वे सदा से प्रकृति के बीच रहना पसंद करते थे। वे गाँव चले गए। यह पहला अवसर था जब वे ग्रामीण जनता के इतना अधिक निकट आए। उन्होंने अनुभव किया कि भारत की प्रगति के लिए देहातों का विकास किया जाना आवश्यक है। उन्होंने महसूस किया कि ग्रामीण जनता की समस्याओं को हल करने के लिए उनकी समस्याओं की पूरी पूरी जानकारी होना और निरंतर प्रयास किया जाना आवश्यक है। रविंद्रनाथ अपने काश्तकारों से इतना प्रेम करते थे कि वे कहा करते, हमने पैगंबर तो नहीं देखा, लेकिन अपने बाबू मोसाई को देखा है। रविंद्र ने जब देखा कि गरीब और अशिक्षित किसान अंधविश्वासों में जकड़े हुए हैं तो उन्होंने उनके लिए एक विद्यालय खोलने का निश्चय किया। रविंद्रनाथ ने अपनी पत्नी मृणालिनी से पूछा, हमारे पास शांति निकेतन में कुछ भूमि है जो कि पश्चिम बंगाल में बोलपुर के निकट।
वहाँ पर विद्यालय खोलने के संबंध में तुम्हारे क्या विचार हैं? यह अत्यंत पवित्र कार्य होगा। मृणालिनी ने सहमति व्यक्त की। इसके बाद टैगोर को छेड़ने के अंदाज में उन्होंने कहा, लेकिन मैंने सुना है कि आपने तो कभी विद्यालय में पढ़ना पसंद नहीं किया। हाँ सच है, लेकिन मैंने ऐसे विद्यालय को खोलने की योजना बनाई है जो चार दीवारी से घिरा नहीं होगा। उन्होंने योजना बनाई कि मैं एक विद्यालय खोलूँगा जो कि शांति निकेतन के यहाँ खोलूँगा। तो उनकी पत्नी बोल, बोली कि मैंने तो सुना है कि आप विद्यालय जाना पसंद नहीं करते हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं जानता हूँ कि मुझे विद्यालय पसंद नहीं है, लेकिन मैं ऐसा विद्यालय खोलूँ जो कि चार दीवारी से घिरा नहीं होगा, वह खुले पर्यावरण में होगा। तो चलिए पढ़ते हैं। वास्तव में उन्होंने जिस विद्यालय की कल्पना की उसे साकार भी किया। आज शांति निकेतन के रूप में इसी प्रकार का विद्यालय हमारे सामने है। इस विद्यालय में कक्षाएं खुले वातावरण में वृक्षों के नीचे लगती हैं। इस विद्यालय की स्थापना में रविंद्रनाथ को अत्यंत संघर्ष झेलने पड़े, लेकिन वे प्रसन्न थे क्योंकि यह अत्यंत शुभ कार्य था। शांति निकेतन की स्थापना के पश्चात कई दुखद घटनाओं का तांता लग गया। पहले रविंद्रनाथ की पत्नी, फिर पुत्री तथा पिता का निधन हो गया। कुछ दिनों बाद उनका छोटा बेटा भी चल बसा। रविंद्र ने अपने दुख को हृदय की गहराइयों में दबाकर अपना सारा ध्यान विद्यालय चलाने में लगा दिया। उन्होंने विद्यालय में ऐसा शैक्षिक वातावरण बनाया जिसमें अध्यापक और विद्यार्थी एक साथ रहते और अब सभी मिलजुल कर कार्य करते। विद्यालय का मुख्य उद्देश्य था शिक्षा को जीवन का अभिन्न अंग बनाना। शांति निकेतन के बाद में विश्व भारती विश्वविद्यालय के नाम से विश्वविख्यात हुआ। 28 दिसंबर 1921 को विश्व भारती विश्वविद्यालय देश को समर्पित करते हुए रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा, यह ऐसा स्थान है जहाँ संपूर्ण विश्व एक ही घोंसले में अपना घर बनाता है। उन्होंने भारत की समृद्धि के लिए आपसी भाईचारे एवं शांति को आवश्यक बताया। उन्होंने गांव की उन्नति के लिए खेती बाड़ी एवं पशुपालन के उन्नत तरीकों को अपनाने एवं दस्तकारी के विकास पर दबाव दिया। रविंद्रनाथ टैगोर की रचनात्मक रचनात्मक प्रतिभा बहुमुखी थी।
उनके चिंतन, विचारों, स्वप्नों एवं आकांक्षाओं की अभिव्यक्ति उनकी कहानियों, कविताओं, उपन्यासों, नाटकों, गीतों तथा चित्रों में होती थी। उनके गीतों में से एक अमार सोनार बांग्ला बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत है। उन्हीं का गीत जनगण मन अधिनायक जय है हमारा राष्ट्रीय गान है। रविंद्र के गीतों को रविंद्र संगीत के नाम से जाना जाता है। इन गीतों का भारतीय संगीत में विशिष्ट स्थान है। राष्ट्रीय पिता महात्मा गांधी रविंद्रनाथ टैगोर के व्यक्तित्व से अत्यंत प्रभावित थे। वे रविंद्रनाथ टैगोर ने गांधी को महात्मा कहा और गांधी ने रविंद्रनाथ को गुरुदेव की उपाधि दी। तो दोस्तों, ऐसा प्रश्न पूछ सकता है कि गांधी ने रविंद्रनाथ टैगोर को किसकी उपाधि दी? तो गुरुदेव की उपाधि दी। चलिए आगे पढ़ते हैं। गुरुदेव रवींद्रनाथ टैगोर को उनकी काव्यकृति गीतांजलि के लिए सन 1913 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिला। यह सम्मान प्राप्त करने वाले वह प्रथम एशियाई व्यक्ति थे। इस पुरस्कार में मिली संपूर्ण राशि उन्होंने शांति निकेतन में लगा दी। 1915 में भी अंग्रेज़ों द्वारा उन्हें सर की उपाधि दी गई। अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग का हत्याकांड हुआ। तो दोस्तों, ऐसा प्रश्न पूछ सकता है कि जलियांवाला बाग का हत्याकांड कब हुआ था? तो अप्रैल 1919 में हुआ था। इस बार हत्याकांड के विरोध में रविंद्रनाथ टैगोर ने अंग्रेज़ सरकार द्वारा प्रदत्त सर की उपाधि त्याग कर दिया। रविंद्रनाथ टैगोर मातृभाषा के प्रबल पक्षधारी थे। उनका कहना था, जिस प्रकार माँ के दूध पर पलने वाला बच्चा अधिक स्वस्थ और बलवान होता है, वैसे ही मातृभाषा पढ़ने से मन और मस्तिष्क अधिक मज़बूत बनते हैं। समाज को अपने देश की महान विरासत की याद दिलाने के लिए रविंद्रनाथ टैगोर ने भारतीय इतिहास की कृतिमय घटनाओं तथा प्रसिद्ध भारतीय व्यक्तियों के बारे में कविताएँ तथा कहानियाँ लिखी। इनमें से अनेक कविताएँ, कथाएँ और कहानियाँ प्रकाशित हुईं। सात अगस्त सन 1941 को रविंद्रनाथ टैगोर ने अंतिम सांस ली। तो दोस्तों, ऐसा प्रश्न पूछ सकता है कि रविंद्रनाथ टैगोर का निधन कब हुआ था? तो 7 अगस्त सन 1941 को हुआ था। तो दोस्तों, हमने इसे पढ़ा, तो चलिए इसका प्रश्न उत्तर भी देख लेते हैं।
इसका प्रश्न उत्तर दिया है। पहला प्रश्न है, रविंद्रनाथ टैगोर के बचपन की रुचि के विषय में लिखिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा, बचपन में टैगोर की रुचि कुश्ती, व्यायाम, चित्रकारी, संगीत, विज्ञान, कविता रचना और प्रकृति प्रेम में आदि था। तो दोस्तों, उनका मन किसमें सबसे ज़्यादा लगता था? तो कुश्ती में, व्यायाम में, चित्रकारी करने में, संगीत, विज्ञान, कविता रचना और प्रकृति प्रेम आदि में था। तो चलिए दो नंबर प्रश्न देखते हैं। दो नंबर प्रश्न है, रविंद्र का मन विद्यालय में क्यों नहीं लगता था? तो इसका उत्तर हो जाएगा, रविंद्र का मन स्कूल की चार दीवारी में घुटता था, उन्हें स्वच्छंद वातावरण पसंद था। चलिए अगला देखते हैं तीन नंबर, रविंद्र ने गरीबों की सहायता हेतु क्या निश्चय किया? तो इसका उत्तर हो जाएगा, रविंद्र ने गरीबों की सहायता हेतु निश्चय किया कि ग्रामीणों की समस्याएं समझी जाए और विकास के कार्य किए जाए। उन्होंने गरीब और अंधविश्वासी गरीब लोगों के लिए स्कूल खोलने का निश्चय किया। तो चलिए अगला देखते हैं चार नंबर। चलिए चार नंबर प्रश्न देखते हैं, शांति निकेतन की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका उत्तर हो जाएगा, शांति निकेतन की स्थापना का मुख्य उद्देश्य शिक्षा को जीवन का अभिन्न अंग बनाना था। चलिए अगला देखते हैं पाँच नंबर प्रश्न। पाँच नंबर प्रश्न है, मातृभाषा के विषय में रविंद्रनाथ के क्या विचार थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा, रविंद्रनाथ मातृभाषा के प्रबल पक्षधर थे। जिस प्रकार माँ के दूध से बच्चा स्वस्थ रहता है, वैसे ही मातृभाषा पढ़ने से मन और मस्तिष्क सशक्त बनता है। चलिए अगला देखते हैं छः नंबर प्रश्न। छः नंबर प्रश्न है, रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार की किस कृति के लिए मिला था? तो इसका उत्तर हो जाएगा, रविंद्रनाथ को गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार मिला। किसके लिए? तो गीतांजलि के लिए। दोस्तों आप प्रश्न याद रखिएगा, ये प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं। चलिए सात नंबर देखते हैं। सात नंबर प्रश्न है, महात्मा गांधी ने रविंद्रनाथ को किस उपाधि से सम्मानित किया? जैसा कि हमने बताया था कि ये प्रश्न पूछा जाता है, महात्मा गांधी ने रविंद्रनाथ को किस उपाधि से सम्मानित किया? तो इसका उत्तर हो जाएगा, महात्मा गांधी ने रविंद्रनाथ को गुरुदेव की उपाधि से सम्मानित किया। चलिए आठ नंबर देखते हैं प्रश्न। आठ नंबर दिया है, सही विकल्प चुनिए। मृणालिनी ने शांति निकेतन की स्थापना का विरोध किया, स्वागत किया और आगे दिया है कोई विचार व्यक्त नहीं किया। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा ख, स्वागत किया। चलिए अगला देखते हैं। अगला दिया है रविंद्रनाथ ने सर की उपाधि त्याग दी क्योंकि यह उनके योग्य न थी। और ख में दिया है जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में। और ग में दिया है पिता की मृत्यु से दुखी होकर। तो इसका सही हो जाएगा विकल्प जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में। चलिए अगला देखते हैं। अगला दिया है नौ नंबर, घटनाओं से संबंधित सही तिथि पर सही का चिन्ह लगाइए। देखिए क में दिया है रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म कब हुआ था, तो विकल्प दिया 1860 में, 1841 में, 1861 में, 1864 में। तो हमने पढ़ा कि 1861 में। चलिए अगला देखते हैं ख नंबर। ख नंबर है रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार मिला, कब मिला? तो ऑप्शन दिया है 1913 में, 1914 में, 1916 में और 1929 में। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा 1913 में। तो दोस्तों इसमें इतना ही प्रश्न दिया था। तो दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद दोस्तों।